Student, I am Pradeep Kumar Sahu, assistant professor horticulture. तो आज का हमारा टॉपिक है गेंदा की खेती, marigold, cultivation practices of marigold. तो आज हम देखते हैं कि marigold का कल्टीवेशन कैसे किया जाता है, कैसे उसका कल्चरल ऑपरेशन किया जाता है, कैसे उसका कल्चरल प्रैक्टिसेस किया जाता है, क्या-क्या चीज़ें उनसे वैल्यू एडेड चीज़ें तैयार किया जाता है। कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस ऑफ marigolds के अंतर्गत देखते हैं कि क्या इसका उपयोग है। तो गेंदा का देखते हैं कि फूलों के रूप में माला बनाने में, सुगंधित तेल निकालने में, पिगमेंट्स तैयार करने में और पूसा नारंगी गेंदा जो ऑरेंज कलर का होता है उनकी प-, पंखुड़ियों को जो, अ, मुर्गी के दाने के साथ जो है खिलाने से अंडे में जो जर्दी का रंग जो है उसको गहरा करने में प्रयोग होता है, उसका यूटिलाइजेशन होता है। Then हम देखते हैं कि इसका प्रजातियाँ, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आई ए आर आई के द्वारा अफ्रीकन गेंदे की दो किस्में हैं, पूसा नारंगी गेंदा एवं पूसा बसंती गेंदा विकसित की गई हैं, जो कि पूरे भारतवर्ष में व्यावसायिक पुष्पोत्पादन फ्लावर, अ, प्रोडक्शंस के लिए विख्यात है। पुष्प विज्ञान एवं भूदृश्य विज्ञान पूसा में गेंदा की अनेक किस्मों का अनुसंधान कार्य चल रहा है, जिसमें कुछ उच्च कोटि की किस्में प्रसारित होने वाली हैं। Then इसमें हम देखते हैं कि सॉइल बलुई एवं बलुई दोमट भूमि जिसका पीएच मान 7.0 से 7.5 के बीच हो तथा भूमि में जल भराव, वाटर लॉजिंग की समस्या न हो, गेंदे की खेती marigold का कल्टीवेशन कमर्शियली तौर से अति उत्तम रहता है। इसका प्रवर्धन देखते हैं, प्रोपगेशन बीजों के ही द्वारा ही गेंदे में प्रवर्धन किया जाता है। गर्मी की फसल के लिए फरवरी के द्वितीय सप्ताह में और वर्षा ऋतु की फसल के लिए जून का प्रथम सप्ताह में तथा शरद ऋतु की फसल में सितंबर के द्वितीय सप्ताह में बीज की बुआई कर देनी चाहिए। वैसे गेंदे की अधिक पुष्पोत्पादन के लिए कटिंग्स के द्वारा पौधे तैयार करके लगाना भी अधिक उपयोगी होता है। Then हम इसमें देखते हैं पौधारोपण। प्रमुखता बीज बुआई के लिए एक बीज बुआई के एक माह पश्चात ही पौधे रोपने ट्रांसप्लांटिंग के लिए तैयार हो जाते हैं। प्रायः जब पौधे में दो से तीन या चार से पाँच पत्तियां आने पर इन्हें रोपना अच्छा रहता है। अफ्रीकन गेंदा की दूरी जो प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस है चालीस इंटू चालीस सेंटीमीटर रखते हैं, जबकि फ्रांसीसी गेंदा की पौधे से पौधे की दूरी जो है थर्टी इंटू थर्टी सेंटीमीटर रखते हैं। कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस ऑफ marigolds के अंतर्गत देखते हैं कि गेंदे में जो marigolds में फ्लावर्स में कलिकायन डिसबडिंग का एक महत्वपूर्ण रोल है। गेंदे के पौधे से अधिक फूल लेने के लिए, अधिक फ्लावर प्रोडक्शन लेने के लिए रोपण के 25 से 30 दिनों बाद मुख्य तने की जो कलिका है उसको तोड़ देना डिसबडिंग कहलाता है। इसके बाद दूसरी टहनियों की जो कलिका है, बड्स है, उसको तोड़ने से पौधे में दूसरी शाखाएं ज़्यादा निकलती हैं, जिससे पौधे की ग्रोथ अच्छा होने से प्रति पौधा अधिक फ्लावर्स प्राप्त होता है।
चूँकि इस प्रक्रिया में ज़्यादा श्रम लगता है, इसलिए हम बड़े क्षेत्र में सभी पौधों में पिंचिंग पिंचिंग करना जो है ज़्यादा संभव मानते हैं। इसके लिए साइकोसिल और मेलिक हाइड्रोजाइट का छिड़काव करने से पौधा बौना हो जाता है, ड्वार्फ हो जाता है। साइकोसिल की 2000 ppm की मात्रा का प्रयोग पौधों पर अच्छा पाया गया है, जबकि मेलिक हाइड्रोडाइड MH की मात्रा 1000 ppm एवं 1500 ppm का प्रभाव भी बेस्ट रिजल्ट रहा है। इसमें देखते हैं कि एरिगेशन, गर्मियों में अधिक गर्म हवाएं चलने से गेंदे के पौधे जो है झुलस जाते हैं, इसलिए गर्मी के दिनों में दो तीन दिन के इंटरवल से सिंचाई करना चाहिए। वर्षा में आवश्यकता अनुसार आवश्यकता अनुसार एवं शीतकाल में भूमि में नमी बनाए रखना जरूरी है। पोषक तत्व देखते हैं, न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट। गेंदे की अच्छी फसल के लिए सूक्ष्म एवं अति सूक्ष्म पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, इसलिए इसमें 20 टन सड़ी हुई गोबर की खाद एफ I am प्रति हेक्टेयर देना उचित रहता है। नाइट्रोजन की मात्रा 200 दो सौ के जी, फास्फोरस 80 के जी और पोटास की 100 के जी प्रति हेक्टेयर की दर से प्रयोग करना चाहिए। इसमें नत्रजन की आधी मात्रा तथा फास्फोरस एवं पोटास की पूरी मात्रा भूमि की तैयारी लैंड प्रिपरेशन के समय ही भूमि में मिला देना चाहिए। पुष्प उत्पादन, गर्मियों में रोपी गई फसल में पुष्पन जो है मई से जून महीने के बीच में होता है। वर्षा में ऋतु में जो रोपी गई फसल में पुष्पन जो है सितंबर में तथा शीतकाल फसल में पुष्पन जो है फरवरी में होता है। अनुसंधान में पाया गया है कि साइकोसिल सी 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 का 2000 ppm का पौधों पर छिड़काव करने से गेंदे के पौधे में फूल एवं बीज की गुणवत्ता में काफ़ी सुधार पाया गया है। देखते हैं कि गेंदे में जो marigold, इसके बाद देखते हैं कि हम गेंदा की तुड़ाई कब करते हैं। जब गेंदे के फूल पूर्ण रूप से विकसित हो जाते हैं तब इसको तोड़ लिया जाना चाहिए। इसकी यील्ड देखते हैं, अफ्रीकन गेंदे में 20 से 22 टन फूल प्रति हेक्टेयर एवं फ्रांसीसी गेंदा में 10 से 12 टन फूल प्रति हेक्टेयर प्राप्त हो जाते हैं। कुल आय, अफ्रीकन गेंदे का बाजार मूल्य सर्दियों में 8 से 10 रुपये प्रति किलो की दर से मिल जाता है, जो कि गर्मियों में 5 रुपये से लेकर के 50 रुपये प्रति किलो हो जाता है। फ्रांसीसी गेंदे का औसत मूल्य 4 से 10 रुपये प्रति किलो तक रहता है। पिगमेंट्स, नारंगी गेंदे में कैरोटीनाइड्स जेंथोफिल अधिक मात्रा में पाया जाता है, जिसका उपयोग फार्मास्यूटिकल्स में अधिक किया जाता है। इसके पौधे की पत्तियों का रस त्वचा रोगों को समूल नष्ट कर देता है तथा त्वचा को सूर्य की हानिकारक किरणें से बचाता है। इसके प्रयोगों, इसके बीजों का प्रयोग कोलेस्ट्रॉल, एलडीएल, <clears throat> दिल की बीमारियों को नियंत्रण में रखता है तथा फेफड़े, प्रोस्टेट ग्रंथि, पेट के रोगों एवं महिलाओं में छाती के कैंसर का भी नियंत्रण करता है। पूसा संस्थान द्वारा विकसित की गई पूसा नारंगी गेंदा में सबसे अधिक कैरोटीनाइड्स पदार्थ निकाला जाता है। इस कैरोटीनाइड्स में ल्यूटिन नामक पदार्थ की मात्रा 64.43 प्रतिशत पाई गई है, जिसके कारण इसकी पंखुड़ियों का प्रयोग मुर्गी दाने में बहुतायत से किया जाता है। इसके प्रयोग से अंडे में जो येलो कलर का जर्दी है, उसके रंग को ज़्यादा पीला करने के लिए मुख्यतः रूप से उपयोग किया जाता है।